आप देख रहे हैं AV Crime News, मैं अनुजा आपके साथ। नमस्कार, आइए चलते हैं खबरों की तरफ। चक्रवाती तूफान दाना को लेकर उड़ीसा और पश्चिम बंगाल ने सतर्कता बढ़ा दी है। दाना चक्रवात का फ्लाइट्स पर भी दिख रहा है बुरा असर। पंद्रह घंटे के लिए उड़ानों पर पूरी तरह लगी रोक। कोलकाता एयरपोर्ट पर सभी उड़ानें गुरुवार शाम छह बजे से शुक्रवार सुबह नौ बजे तक के लिए रोक दी गई हैं। तूफान की गंभीरता को देखते हुए दोनों राज्यों में एन डी आर एफ की कई टीमें अलर्ट पर हैं। चक्रवात दाना के चौबीस से पच्चीस अक्टूबर को पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के तटों से टकराने के पूर्वानुमान के मद्देनजर भारतीय तटरक्षक हाई अलर्ट पर है और उसने समुद्र में किसी भी आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए अपने जहाज़ों और विमानों को तैनात कर दिया है। तटरक्षक अपनी खास आपदा राहत टीम के साथ हाई अलर्ट पर है, जो सहायता, बचाव और राहत कार्य प्रदान करने के लिए तैयार है, क्योंकि चौबीस से पच्चीस अक्टूबर को पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के तटों पर पहुंचने का अनुमान है। बंगाल की खाड़ी से उठा समुद्री चक्रवात लैंडफॉल के उड़ीसा की तरफ बढ़ रहा है। इसके आज रात बारह बजे के बाद लैंडफॉल करने की संभावना है। I D M D ने अपने अनुमान में कहा कि यह शुक्रवार के शुरुआती घंटों में लैंडफॉल करेगा। इससे उड़ीसा के सात जिलों के प्रभावित होने का अनुमान व्यक्त किया है। दो सौ से अधिक ट्रेनें की गई रद्द, उड़ान सेवाएं भी प्रभावित, रेड अलर्ट। बंगाल की खाड़ी से उठे चक्रवात दाना अपना असर दिखाने लगा है। साइक्लोन दाना शुक्रवार के शुरुआती कुछ घंटों में ही उड़ीसा के तट पर लैंडफॉल करेगा। इस दौरान उड़ीसा और बंगाल के तटवर्ती इलाकों में सौ से एक सौ बीस किलोमीटर से अधिक तेजी से हवाएं चलने और बारिश होने की अलर्ट I am D ने जारी किया है। दो हज़ार अठारह में साइक्लोन तितली ने काफ़ी तबाही मचाई थी, तब सतहत्तर लोगों की मौत हुई थी। तूफान की गति एक सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा रही थी। इसके बाद दो हज़ार उन्नीस बंगाल में साइक्लोन बुलबुल आया था, इसमें इकतालीस मौत हुई थी। इसकी गति एक सौ चालीस किलोमीटर प्रति घंटा रही थी। उड़ीसा में चक्रवात दाना को लेकर लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया गया। इतना ही नहीं, पर्यटकों को और तीर्थ यात्रियों को यात्रा पूरी नहीं करने की चेतावनी जारी की गई। मछुआरों को समुद्र तट पर भी नहीं जाने की सलाह दी गई। बंगाल की खाड़ी में उठे इस तूफान को दाना नाम दिया गया है। चक्रवाती तूफान दाना के उड़ीसा तट की ओर बढ़ने के मद्देनजर अधिकारियों ने गुरुवार को श्रद्धालुओं को पुरी स्थित जगन्नाथ में न जाने की सलाह दी। बारहवीं शताब्दी के इस मंदिर पर आपदा के प्रभाव को न्यूनतम करने के लिए तैयारियां तेज कर दी गई हैं। तूफान दाना के शुक्रवार को तड़के तटीय क्षेत्र पर पहुंचने के दौरान पूरे जिले में एक सौ से एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। जिले में भारी बारिश होने की संभावना है। मंदिर को तेज हवाओं और बारिश से बचाने के लिए प्रशासन ने मंदिर के दरवाजों और खिड़कियों की जांच की है।